नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम अभ्यास करेंगे अपने फिफ्थ चैप्टर तत्वों का आवर्त वर्गीकरण के कुछ प्रश्नों का, जो कि पिछले कुछ वर्षों से विभिन्न बोर्ड परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। तो ये प्रश्न आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। तो इन प्रश्नों को काफी अच्छे से सॉल्व करना है और इनका रिवीजन करते रहना है। इसमें पहला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी के प्रथम आवर्त में उपस्थित तत्वों के नाम लिखिए। तो देखिए, ये रही हमारी आधुनिक आवर्त सारणी और ये वाली है मेंडेलीफ की आवर्त सारणी, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी के पहले आवर्त, ये वाले क्या होते हैं, जो क्षैतिज पंक्तियां होती हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, आवर्त। और जो ऊर्ध्वाधर पंक्तियां होती हैं इन्हें क्या बोला जाता है, समूह या फिर वर्ग। तो देखिए, पहले आवर्त में कितने तत्व आपको नजर आ रहे हैं, दो ही तो हैं, हाइड्रोजन और हीलियम। इन्हीं का नाम हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। तो पूछा है आधुनिक आवर्त सारणी के प्रथम आवर्त में उपस्थित तत्वों के नाम। इसके उत्तर में हम लोग दो तत्वों के नाम लिख देंगे, हाइड्रोजन है ना, हाइड्रोजन का प्रतीक क्या होता है, H, ठीक है, एवं हीलियम, हीलियम का क्या प्रतीक होता है, He। और आपको ये भी पता होगा जो हीलियम है वह एक नोबल गैस होती है, यानी कि अक्रिय गैस होती है। तो इसका उत्तर आप समझ गए, एक नंबर का प्रश्न था, आपने इन दोनों तत्वों के नाम लिख दिए जो कि प्रथम आवर्त में उपस्थित है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ सात है, आवर्त सारणी में इसका आवर्त तथा समूह बताइए। तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह कितना है, वह है दो, आठ और सात। तो सबसे पहला काम हमारा क्या होगा इसमें? हम निकालेंगे इसका परमाणु क्रमांक। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर दो, आठ, सात है तो परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा? जितने भी इलेक्ट्रॉन इसके तीनों कक्षकों यानी कि के, एल और एम में उपस्थित है उनका योग। तो कितने हो गए टोटल? दो प्लस आठ प्लस सात, है ना, यानी कि सत्रह। तो जो तत्व हमको यहाँ पर दिया गया है इसका परमाणु क्रमांक कितना है? इसका परमाणु क्रमांक है सत्रह। ठीक है, सत्रह परमाणु क्रमांक कौन से तत्व का होता है? आइए आवर्त सारणी में देखते हैं। देखिए यहाँ पर सत्रह परमाणु क्रमांक कौन से तत्व का है? क्लोरीन। तो ये कौन सा तत्व हो गया? ये हो गया क्लोरीन। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? क्लोरीन। और ये कौन से आवर्त एवं समूह में उपस्थित है? तो क्या बताएँगे आप? देखिए क्लोरीन कौन से समूह में उपस्थित है? ये क्या होती है ऊर्ध्वाधर पंक्तियाँ, समूह या फिर वर्ग। तो क्लोरीन का समूह है सत्रह। और आवर्त कौन सा है क्लोरीन का? ये देखिए सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम वाला है ना, यानी कि थर्ड आवर्त। तो क्या लिखेंगे इसमें? क्लोरीन का जो आवर्त है वह क्या है? वह है तीन। ठीक है, और क्लोरीन का जो समूह है वह कौन से समूह में उपस्थित है? सत्रह। तो समझ गए आप लोग, ये एक नंबर के प्रश्न में पूछा गया था। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक तत्व M आवर्त सारणी के तीसरे समूह में है, इसके ऑक्साइड का सूत्र बताइए। तो जो तत्व आवर्त सारणी के तीसरे समूह में होते हैं ना, उनके ऑक्साइड का सूत्र होता है आर टू ओ थ्री। इस आर की जगह पर उस तत्व का नाम लिखा जाता है। ठीक है, हमको तत्व का क्या नाम दिया गया है? तत्व का नाम है M। तो इसका ऑक्साइड क्या हो जाएगा? आर की जगह पर M रख दीजिए, तो क्या बन गया इसका ऑक्साइड का सूत्र? M टू ओ थ्री। समझ गए आप लोग इतना? ये भी एक नंबर में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त नियम क्या है? आधुनिक आवर्त सारणी में समूह तथा आवर्त का आशय स्पष्ट कीजिए। ये तीन नंबर में पूछा गया प्रश्न है। तो आधुनिक आवर्त नियम क्या कहता है, जरा इसकी परिभाषा से समझते हैं। देखिए, तत्वों के गुणधर्म उनकी परमाणु संख्या के आवर्ती फलन होते हैं, अर्थात परमाणु संख्या के आधार पर या फिर एक निश्चित परमाणु संख्या के क्रम में जो तत्वों के गुणधर्म हैं वे क्या होते हैं, मैच करते हैं, है ना। एक निश्चित परमाणु क्रमांक के बाद में जो आने वाले तत्व हैं उनके गुणधर्म क्या करते हैं, आपस में एक जैसे होते हैं। ये कहा गया है आधुनिक आवर्त नियम में। इस परिभाषा को आप ऐसे ही लिख दीजिएगा।
समूह और आवर्त हम लोगों ने डिस्कस किया है। देखिए समूह क्या होते हैं, ऊर्ध्वाधर पंक्तियां होती हैं जो ये एक से लेके अट्ठारह तक हमको नजर आ रहे हैं। आवर्त क्या होते हैं, क्षैतिज पंक्तियां होती हैं जो एक से लेके सात तक हमको ये नजर आ रही हैं इस तरीके से, ठीक है। तो इसमें हम जब आगे बढ़ते हैं तो हम क्या-क्या लिख सकते हैं। देखिए समूह क्या होते हैं, अट्ठारह ऊर्ध्व स्तंभ हम लोगों ने अभी-अभी आवर्त सारणी में देखा। आवर्त क्या होते हैं, सात क्षैतिज पंक्तियां, ठीक है। और देखिए क्योंकि ये क्वेश्चन तीन नंबर में पूछा गया है तो हमें इसमें थोड़ा बहुत और भी चर्चा कर लेनी चाहिए, है ना। तो हम लोग इसमें ये भी लिख सकते हैं कि जो परमाणु त्रिज्या है या फिर परमाणु साइज है वह समूह में ऊपर से नीचे की ओर जाने पर बढ़ता है, जबकि आवर्त में बाएं से दाएं ओर जाने पर घटता है। धात्विक गुण की अगर हम बात करें तो समूह में ऊपर से नीचे जाने पर धात्विक गुण बढ़ता है, जबकि आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण घटता है। तो अधात्विक गुण क्या होगा, धात्विक गुण का अपोजिट होगा, विपरीत होगा, है ना। समूह में ऊपर से नीचे जाने पर अधात्विक गुण क्या होता है, घटता है, जबकि आवर्त में बाएं से दाएं की ओर जाने पर अधात्विक गुण बढ़ जाता है, ठीक है। इतना समझ गए आप लोग। अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, न्यूलैंड्स के अष्टक नियम की क्या सीमाएं हैं। थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। तो न्यूलैंड का अष्टक नियम क्या होता था? न्यूलैंड ने छप्पन तत्वों को उस टाइम तक जो ज्ञात छप्पन तत्व थे ना, उन्हें उनके परमाणु भारों के आरोही क्रम में व्यवस्थित किया, ठीक है। और न्यूलैंड ने क्या बोला था कि जो प्रत्येक पहला तत्व है वह उसके बाद आने वाले जो आठवें तत्व है उसके साथ में गुणधर्म में समानता रखता है। हमने इसको कैसे समझा था? हमने सा, रे, गा, मा, प, धा, नी, सा, है ना। जैसे कि लिथियम है, अगर लिथियम पहले नंबर पर है तो इसका जो आठवां तत्व होगा, इसके बाद जो आठवां तत्व आएगा, जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, यानी कि सोडियम, तो लिथियम समानता रखेगा सोडियम के साथ में। इस प्रकार से इन्होंने बोला था। लेकिन इसकी क्या-क्या सीमाएं थी, तो देखिए इसकी सीमाओं में आप लिख सकते हैं कि ये केवल कैल्शियम तक ही लागू हो रहा था, कैल्शियम से आगे के तत्वों के लिए ये वाला नियम लागू नहीं हो रहा था। तो इसकी पहली सीमा तो यही थी। दूसरा, इन्होंने केवल छप्पन तत्वों के लिए एक सारणी टाइप की बना दी। इन्होंने ये विचार नहीं किया कि कुछ समय के पश्चात और तत्वों की भी खोज हो सकती है, तो ऐसा कोई रिक्त स्थान इन्होंने नहीं छोड़ा जो कि मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी में छोड़ा था। तो इनका ये भी एक सीमा है कि इन्होंने मात्र छप्पन तत्वों को ही अपनी सारणी में लिया और आने वाले तत्वों के लिए कुछ विशेष प्रबंध नहीं किया।
इन्होंने कुछ असमान तत्वों को एक साथ रख दिया, जैसे कि आप देख रहे हैं कोबाल्ट और निकल, ठीक है, इनको इन्होंने रख दिया फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन वाले समूह में, जबकि इनके गुणधर्मों में समानता नहीं होती है। साथ ही साथ आप देख रहे हैं आयरन, आयरन के गुणधर्म की समानता होती है कोबाल्ट और निकल के साथ में, फिर भी ये इनसे दूर है। तो इस प्रकार की कुछ सीमाएं इनके इस नियम में थी। साथ ही साथ ये केवल हल्के तत्वों के लिए ही लागू हुआ, देख रहे हैं केवल शुरू के तत्वों के लिए ही लागू हो रहा था जिनके परमाणु भार कम है। और कुछ टाइम के बाद जब नोबल गैसों की खोज हुई तो इन्होंने कोई समूह नोबल गैसों के लिए तो छोड़ भी नहीं रखा है, है ना। तो उसके बाद ये जो इनका नियम था ये अप्रासंगिक साबित हो गया। तो यही सब है न्यूलैंड्स के अष्टक नियम की सीमाएं। तो ये चैप्टर बहुत छोटा सा है, इसमें कुछ ही परिभाषाएं हैं, है ना, और किस प्रकार से आवर्त सारणी में तत्वों को अव्यवस्थित से व्यवस्थित किया गया है, यही सब है। तो इनको आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लेना है, समझ लेना है। जो अभ्यास वाले प्रश्न कराए जा रहे हैं वो पिछले कुछ वर्षों से परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, है ना, तो उनको अच्छे से रिवाइज कर लेना है और सॉल्व करते रहना है।